तो फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा और मेरे किचन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता जो आप सबको बहुत पसंद आएगा। नाश्ते को बनाना बहुत आसान है और घर में रखी कुछ चीज़ों से हम इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की रेसिपी। चावल लिए थे और एक मुट्ठी मूंग की दाल ली थी जिसे हमने ओवरनाइट भिगोकर तैयार किया है। घर में रखे हुए कोई भी चावल आप काम में ले सकते हैं। चावल को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसका पूरा पानी निकाल दिया था। हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। चावल और दाल को हमने ग्राइंड कर लिया है और अभी ट्रांसफ़र करेंगे एक बाउल में। का फ़ाइन पेस्ट हमें चाहिए था। मिक्सी में थोड़ा बैटर बच गया है तो अभी हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच पानी। भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। पर एक तड़का पैन चढ़ाएँगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल। गर्म होने के बाद एक चम्मच के करीब राई डालेंगे। आप चाहे तो इसमें सरसों भी डाल सकते हैं। राई फूटने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के करीब जीरा। हुई एक हरी मिर्ची डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ा फ्राई कर लेंगे। फ्राई हो गए हैं और अभी हम इसमें डालेंगे कटे हुए करी पत्ता, जिसे हम करी लीफ भी बोलते हैं। तड़के में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और इसे भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। हम इसमें डालेंगे एक चम्मच वाइट तिल, यानी कि सेसमे सीड। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी हम इसमें डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स। फ्लेक्स आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। सबको हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है और अभी हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। ये को थोड़ा ठंडा करेंगे और इसे बैटर में मिक्स करेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे। अनुसार नमक डालेंगे। डालेंगे कटी हुई सब्ज़ियाँ। चॉप्ड किया हुआ प्याज डाल देंगे। हुआ रेड बेल पेपर डाल देंगे। बारीक कटा हुआ येलो बेल पेपर डालेंगे। कटी हुई शिमला मिर्ची डालेंगे। पत्ता गोभी डालेंगे। ग्रेट की हुई गाजर डाल देंगे।
सब्जियाँ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, अगर इनमें से स्किप करना चाहे तो आप कर सकते हो। बाउल छोटा पड़ रहा है तो मैं इसे दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। कटा हुआ एक लाल टमाटर डालेंगे जिसके बीज हमने निकाल दिए थे। और अभी हम डालेंगे एक ग्रेट किया हुआ कच्चा आलू। हमने थोड़ी देर पानी में भिगो दिया था और इसके स्टार्च निकाल दिए थे। हम इसमें डालेंगे थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया पत्ती। चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा गाढ़ा है तो तीन से चार चम्मच के करीब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा रेडी है। इस तरह का बैटर हमें चाहिए था। पर एक पैन चढ़ाएँगे और अभी हम एक चम्मच के करीब इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे। हम चारों तरफ़ फैला देंगे। गरम हो गया है और अभी हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच के करीब बैटर और इसे चारों तरफ़ फैला देंगे। इसे चारों तरफ़ हमें बैटर फैलाना है और अभी हम इस पर लगा देंगे एक लीड और इसे दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। दो मिनट के बाद हम लीड हटाएँगे तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से कुक हो गया है। इसे कलर भी चेंज हो गया है। हम एक स्पैचुला की सहायता से इसे पलट देंगे। साइड से ये गोल्डन ब्राउन हो गया है और अभी हम आगे से इसको थोड़ा सा कुक करेंगे क्योंकि हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है। स्पैचुला की सहायता से इसे प्रेस करते हुए कुक करेंगे। साइड से अच्छे से कुक हो गया है और अभी हम एक प्लेट लेंगे और इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहा है, कलरफुल। हम आपको एक और बनाकर दिखाएँगे। थोड़ा रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। हम इसमें बैटर डाल देंगे और इसे अच्छे से चारों तरफ़ फैला देंगे। को हमने अच्छे से चारों तरफ़ फैला दिया है और अभी हम दो मिनट के लिए इस पर लीड लगा देंगे। मिनट के बाद लीड हटा देंगे और ये अच्छे से कुक हो गया है और इसे एक स्पैचुला की सहायता से पलट देंगे। सकते हैं इसे इजीली हाथ से हम घुमा रहे हैं और अभी हम इसे पलट देंगे। आगे से भी इसे स्पैचुला की सहायता से प्रेस करते हुए सेकेंगे। साइड से अच्छे से सिक गया है और अभी हम इसे भी एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे।
सा नाश्ता हमारा बनकर तैयार है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। आपके बच्चे इसे बहुत पसंद करेंगे। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ या फिर टमाटो केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। थोड़ा गार्निश कर दूँगी हरे धनिए से। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन का बटन ऑल पर सेट कर दीजिएगा ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये भी मैं इसी तरह की रेसिपीज वाले वीडियोज आपके सामने लेकर आती रहूँगी। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।